गुड इवनिंग एवरीवन, आज अपन न्यू वैकेंसी की बात करेंगे। जो लोग बैंक की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि ये वैकेंसी क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक में वैकेंसी आई हुई है, RRB में ये वैकेंसी आई हुई है। इसमें क्लर्क की वैकेंसी आई हुई है और ऑफिसर की वैकेंसी आई हुई है। इसमें ऑफिसर में स्केल वन, स्केल टू और स्केल थ्री की वैकेंसी आई हुई है। स्केल वन के लिए कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, इसमें कोई भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। स्केल वन को बोलते हैं पीओ कह सकते हैं अपन। ये फॉर्म 8 जून से मतलब आज से बनना स्टार्ट हो गए, 28 जून इस फॉर्म को भरने की लास्ट डेट है। आगे अपन बात करेंगे कि इसके लिए क्या क्वालिफिकेशन है, क्या एज लिमिट है, इसको फॉर्म भरने की फ़ीस क्या है, इन सब की आगे अपन डिटेल से बात करेंगे। इसमें अपन एज लिमिट की बात करते हैं तो इसमें जो ऑफिसर असिस्टेंट है इनके लिए जो एज लिमिट रखी गई है 18 ईयर से 28 ईयर्स के कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और ऑफिस में स्केल वन की वैकेंसी आई हुई है, इसमें 18 से 30 ईयर्स के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। स्केल टू की बात करें तो इसमें 21 से 32 ईयर्स वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और स्केल थ्री की बात करें तो इसमें 21 से 40 ईयर तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। यह इस फॉर्म को फिल करने की एज लिमिट है। इसमें एज रिलैक्सेशन भी है, S C S T O B C वालों को एज रिलैक्सेशन भी मिला है। देख लेते हैं कि क्या क्या इसमें एज रिलैक्सेशन है, कितनी ईयर्स का। इसमें एस सी और एस टी कैटेगरी के लिए पाँच ईयर्स की छूट है, ओ बी सी कैटेगरी के लिए तीन से तीन ईयर की छूट है। अब अपन बात करते हैं ऑफिसर असिस्टेंट की वैकेंसी मतलब क्लर्क की वैकेंसी के बारे में अपन बात करते हैं। जो क्लर्क वैकेंसी में आपको फॉर्म भरना है तो आपको लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए और इसमें बेसिक कंप्यूटर नॉलेज भी होनी चाहिए। इसमें आप बैचलर डिग्री हो तो अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी सब्जेक्ट से बैचलर डिग्री होना चाहिए और इसमें किसी भी प्रकार का एक्सपीरियंस नहीं मांग रहा है ऑफिसर असिस्टेंट की वैकेंसी में। अब यहाँ पे स्केल वन की वैकेंसी के बारे में बात करें तो इसमें भी बैचलर डिग्री वाले अप्लाई कर सकते हैं, जबकि इसमें कुछ इसमें जो फर्स्ट प्राइज दी जाएगी ग्रेजुएशन वालों को, जो Agriculture से ग्रेजुएशन कर रखे हैं, हॉर्टिकल्चर से फॉरेस्ट व एनिमल हस्बेंड्री, उनको फर्स्ट प्राइज दी जाएगी। इसमें भी किसी भी प्रकार का एक्सपीरियंस नहीं मांग रहा है। यहाँ पे अपन एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में बात करें तो स्केल वन, स्केल टू और स्केल थ्री की application fees S C S T categories के लिए एक सौ पिचहत्तर रुपये और अदर्स कैटेगरी के लिए आठ सौ पचास रुपये। ऑफिसर असिस्टेंट मतलब क्लर्क की वैकेंसी की बात करें तो इसमें भी एस सी एस टी के लिए एक सौ पिचहत्तर, अदर्स कैटेगरी के लिए साढ़े आठ सौ रुपये। इसमें जो बैंक में प्री एग्जाम की बात करें ऑफिसर असिस्टेंट की में, तो इसमें रीजनिंग और मैथ आएगी। इसमें दोनों रीजनिंग और मैथ दोनों के चालीस चालीस क्वेश्चन आएंगे, टोटल अस्सी क्वेश्चन होंगे और पर क्वेश्चन एक एक नंबर का होगा, तो अस्सी नंबर के ये क्वेश्चन होंगे। इसके लिए आपको ड्यूरेशन दिया जाएगा, टाइम दिया जाएगा, वो पैंतालीस मिनट का दिया जाएगा। यहाँ पे स्केल वन के लिए भी रीजनिंग और मैथ आएगी, इसमें भी चालीस चालीस क्वेश्चन आएंगे, टोटल अस्सी क्वेश्चन आएंगे और पैंतालीस मिनट इसके लिए दिया जाएगा।
अधिक जानकारी के लिए आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे देख सकते हो। इसमें अधिकतर कैंडिडेट्स पूछते हैं कि हम लास्ट ईयर में हैं, अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो इसमें दिया गया है कि जो कैंडिडेट लास्ट ईयर में है, मतलब थर्ड ईयर में है या फिर कोई भी डिग्री कर रहे हैं उसका रिजल्ट आना बाकी है, फोर्थ ईयर तक हो गया, तो उसका मतलब जो फाइनल डिग्री है वही कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। 28 जून से पहले आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए फाइनल, वो कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि आप लास्ट ईयर में हो तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अगर आपका रिजल्ट 28 जून से पहले पहले आ जाता है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कीजिएगा।